Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं एक ऐसी रेसिपी जो बिल्कुल छोटे छोटे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो शाम के समय कभी कभी बच्चे अचानक से बोल देते हैं कि उनको बहुत तेज़ से भूख लगी है और फटाफट कुछ बना के देना पड़ता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और बच्चों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने थोड़े से पत्ता गोभी के पत्तों को कट करके निकाल लिया है। तो इन पत्तों को हमें थोड़ा सा उबालना है, इसके लिए हम गैस ऑन करेंगे। यहाँ पर हमने कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल के रखा है, इसको हम गर्म होने देंगे। तो पानी को हम गर्म होने देंगे, तब तक हम इधर अपने पत्ता गोभी के पत्तों में जो मोटे मोटे डंठल होते हैं, इसको हम चाकू की मदद से कट करके हटा देंगे। तो इसी तरीके से सारे पत्तों के डंठल हमें हटा देने हैं। आप देख सकते हैं पानी भी हमारा बहुत ही अच्छे से खौलने लगा है। अब हम कुछ पत्तों को इसके अंदर डाल देंगे। तो पत्तों को पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ एक से दो मिनट लगेगा। और हम एक चिमटा लेंगे और पत्तियों को अच्छी तरीके से पानी में डिप कर देंगे। तो पत्तों को हमने दो मिनट तक ब्लांच कर लिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर की हो जाती है। इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो इन पत्तों को पानी से बाहर निकालने के बाद हम एक जाली वाली थाली में रख देंगे ताकि इसके जो एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल जाए। तो कुछ पत्ते हमारे बचे हुए थे, हम इन पत्तों को दोबारा पानी के अंदर डाल देते हैं और साथ में हम थोड़ा सा स्वीट कॉर्न डाल देंगे ताकि दोनों चीज़ें हमारी एक साथ पक जाएं। तो पत्तों को उबाल कर हमने ठंडा होने के लिए रख दिया है। तब तक हम अपनी स्टफिंग की तैयारी करेंगे। यहाँ पर हमने एक पत्ता गोभी के पत्ते को ले लिया है, इसको हम बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो पत्ते के अलावा स्टफिंग के लिए यहाँ पर हम कुछ सब्जियाँ लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने आधे गाजर को ग्रेट कर लिया है, थोड़ी सी शिमला मिर्च को बिल्कुल बारीक बारीक कट कर लिया है और साथ में हमने स्वीट कॉर्न और थोड़े से पनीर को मैश करके ले लिया है। पत्ता गोभी को हमने इस तरीके से बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। तो सब्जियों को काटते समय ही हमने पैन गरम होने के लिए रख दिया था। इसमें हमने थोड़ा सा तेल डाला है, लगभग आधा छोटा चम्मच तक। इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। तो यहाँ पर हम लहसुन को ब्राउन नहीं कर रहे हैं, इसमें हम साथ में डाल देंगे एक बारीक कटी हुई प्याज और थोड़ा सा इसको चला देंगे। प्याज को भी हमें ब्राउन नहीं करना है, बस इसका हल्का सा कलर चेंज करना है। तो प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। अब हम सारी सब्जियां डाल देते हैं और सब्जियों को हम सिर्फ एक से दो मिनट तक ही पकाएंगे, बहुत ज़्यादा देर तक इसे हमें गलाना नहीं है। तो सब्जियों को फ्राई करते समय ध्यान रखें कि हमें गैस की आंच को बिल्कुल तेज़ रखना है। तेज़ आंच पर सब्जियों का पानी भी जल्दी से सूख जाएगा और सब्जियां बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होंगी। अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं एक चम्मच टोमेटो सॉस, साथ में डालेंगे एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस और साथ में डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है या बच्चे ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो थोड़ी सी चिली सॉस या चिली पाउडर ज़्यादा डाल सकते हैं।
और इसी के साथ हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, साथ में आधा छोटा चम्मच तक नमक डालेंगे। अगर आप चाट मसाला डालना चाहें तो चाट मसाला डाल सकते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने एक पत्ता ले लिया है। आप देख सकते हैं इसकी साइड थोड़ी सी बड़ी है और थोड़ा सा ये टूटा हुआ भी है, तो इस तरीके से हम इसको कट करके निकाल देंगे। तो पत्तों के बीच में हम थोड़ी सी स्टफिंग रखेंगे और इस तरीके से पत्तों का जो दोनों साइड का किनारा है उसको हम पहले फोल्ड कर देंगे। तो साइड से पहले हम मोड़ देंगे, इसके बाद हम आएंगे ऊपर और इस तरीके से हम इसको रोल करते जाएंगे। तो इसी तरीके से हम बाकी के रोल तैयार कर लेंगे। अब हम पैन गरम करेंगे, इसमें हम आधा छोटा चम्मच तेल डाल देंगे। तो जब पैन हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसके ऊपर हम रोल रख देंगे और इसे हमें एक साइड से सिर्फ दो मिनट तक पकाना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको पकने में। तो दो मिनट हो चुके हैं, सारे रोल्स को हम पलट देते हैं और वापस फिर से दो मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, ये झटपट सा बनने वाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा, साथ में बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें।